जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं हूं प्रिंस, असम राइफल में सेलेक्टेड है। जी हां, असम राइफल की टेक्निकल व ट्रेडमैन की जो वैकेंसी है वो आप सभी के बीच में आ चुके हैं। इसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। सबसे पहले भाई अपडेट मिल रहा है आप सभी को। मैंने आपसे बोला था कि जैसे वैकेंसी आएगी सबसे पहले Study For Genius पर अपडेट आपको मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को बताऊंगा, मैं आपको नोटिफिकेशन में दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले इन जो बेसिक जानकारी है वो जान लीजिए। बेसिक जानकारी ये है कि भैया एक सौ इकसठ पदों पर वैकेंसी आप सभी के बीच में आ रही है। इक्कीस अक्टूबर से आप सभी के आवेदन शुरू हो रहे हैं। पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा भाई, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं ऐसा नहीं और यूट्यूबर की तरह कि आपको फालतू की चीज़ बताऊं, जो भी चीज़ है वही चीज़ बताऊंगा। अब जानते हैं कि एक सौ इकसठ जो पद हैं वो दोस्तों कहां पर आने वाले हैं। देखिए यहां पर आप देखेंगे जिसमें मुख्यतः वारंट ऑफिसर, राइफलमैन, नायक सूबेदार व हवलदार के पद आदि शामिल हैं। ठीक है, जिसमें दोस्तों आप देखेंगे कि यहां पर आप सभी की जो पदों की संख्या है, आंध्र प्रदेश में आठ पद, अरुणाचल प्रदेश में छह पद, असम में आठ पद, बिहार में पंद्रह पद, छत्तीसगढ़ में चार पद, दिल्ली में एक पद, गुजरात में चार पद, हरियाणा में दो पद, हिमाचल प्रदेश में एक, जम्मू कश्मीर में तीन, झारखंड में आठ, कर्नाटक में चार, केरल में चार, मध्य प्रदेश में आ, मध्य प्रदेश में पाँच, महाराष्ट्र में आठ, मणिपुर में, मेघालय में एक, मिजोरम में दस, नागालैंड में तेरह, उड़ीसा में छः, पंजाब में दो, राजस्थान में पाँच, तमिलनाडु में पाँच, तेलंगाना में चार, त्रिपुरा में एक, उत्तर प्रदेश में तेरह, उत्तराखंड में एक व पश्चिम बंगाल में छः पद आपके रहेंगे। ठीक है, ये आप नोटिफिकेशन में यहाँ पर आप देखेंगे दस दस अक्टूबर का दो हज़ार तेईस का अपडेट है। मैं आपको फुल नोटिफिकेशन में दिखाने वाला हूँ, टेंशन मत लेना भाई। यहाँ पर सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इक्कीस अक्टूबर से दोस्तों यहाँ से आप सभी के आवेदन शुरू होंगे, इक्कीस अक्टूबर से शुरू होंगे। वह इसकी अंतिम तारीख उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस रहेगी। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस से भर्ती रैली शुरू हो जाएगी, यानी आप सभी की जो भर्ती रैली है, जो आप सभी यहाँ पर दोस्तों आप जाएंगे यहाँ फिजिकल देने, वो अठारह दिसंबर से इसकी जो रैली है वो शुरू हो जाएगी। आवेदन करने की जो फीस है वो क्या है, तो फीस इसमें सौ रुपये रखी गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सौ रुपये। वह दोस्तों यहाँ पर दो हज़ार तेईस के लिए आवेदन फीस ग्रुप बी पदों के लिए दो सौ रुपये, वह ग्रुप सी पदों के लिए सौ रुपये रखी गई है। ग्रुप बी और ग्रुप सी में क्या अंतर है वो आपको आगे बताएंगे। ठीक है, असम राइफल भर्ती के लिए योग्यता क्या है, तो एक सौ इकसठ पद आप सभी के आए हैं असम राइफल टेक्निकल में ट्रेडमैन में आवेदन मांगे, जिसके लिए विभिन्न पदों के लिए अलग अलग योग्यता रखी गई है। योग्यता व आयु की जांच के लिए उम्मीदवार भर्ती का नोटिफिकेशन देख सकते हैं। मैं नोटिफिकेशन अभी आपको दिखाऊंगा। आयु की गणना कब से होगी, यानी जो एज काउंट होगी वो कब से होगी, एक अगस्त दो हज़ार तेईस से। असम राइफल टेक्निकल ट्रेड में भर्ती का चयन कब से होगा, तो इस भर्ती का दोस्तों चयन सबसे पहले फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। वह फिजिकल जो मेजरमेंट टेस्ट है वह फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कराया जाएगा, यानी आपकी पहले रनिंग होगी, ठीक है, फिर आपका चेस्ट वगैरह जो भी है वो नापा जाएगा, फिर हाइट वगैरह। उसके बाद दोस्तों स्किल टेस्ट जिसे ट्रेड टेस्ट कहते हैं वो होगा, उससे उससे अगली स्टेज में लिखित परीक्षा कराई जाएगी। यानी पहले आपका दोस्तों यहाँ पर आपका जो फिजिकल होगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट कराया जाएगा, उसके बाद दोस्तों आप सभी का जो रिटर्न एग्जाम है वो यहाँ पर कराया जाएगा। ठीक है, असम राइफल भर्ती के लिए आवेदन कैसे करें, तो आवेदन करने को दिखाई देता हूँ। यहाँ पर Assam rifles government dot in पर दोस्तों आप जाएंगे तो यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। अब जानते हैं दोस्तों इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर जो पीडीएफ आपको मिली है वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों, अब आपके सामने यह है दोस्तों, मैंने आप सभी को बता दिया भाई कि आपके आवेदन कब से शुरू, 19 नवंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, 21 अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं। यहाँ पर आप जूम करके भी देखेंगे, मैं आपको जूम करके भी दिखा दिखा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले जूम करके मैं आपको बेसिक नॉलेज तो मैंने आपको पहले दे ही दी है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ठीक है। और 18 दिसंबर से दोस्तों जो रैली है वो शुरू हो जाएगी, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। एक सौ इकसठ पद हैं और कितने राज्यों में पद हैं वो भी मैं आप सभी को बता चुका हूँ, ठीक है। अप्लाई कैसे करेंगे, तो अप्लाई के लिए दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूँ कि अप्लाई करने के लिए आपको जो वेबसाइट है वो मैंने दे दी है, कहाँ से अप्लाई होगा वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। एप्लीकेशन फीस मैंने आपको बता दिया, ग्रुप ग्रुप ए की जो पद है इसमें दो सौ रुपये, ग्रुप सी की जो वैकेंसी है ग्रुप बी के लिए दो सौ रुपये, ग्रुप सी के लिए सौ रुपये, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप सारी चीज़ें देखेंगे। और दोस्तों फीस किसे नहीं देनी पड़ेगी, no fees charge for candidate belong to schedule caste schedule tribe, जो एस सी एस टी है इसको कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी। और फीमेल के लिए, female and ex serviceman candidate के लिए कोई फीस इसमें नहीं लगेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्या चीज़ रहेगी आपकी, और देखो कहाँ कहाँ पर आपका दोस्तों ये फिजिकल होगा। तो यहाँ देखो जहाँ पर हमारी ट्रेनिंग होगी सिर्फ वही होगा मेरे भाई। देखो यहाँ पर देखो, हाँ दीफू असम में, ठीक है, और सुखोबी नागालैंड में, दीमापुर नागालैंड में, सिलचर ये आपका मणिपुर में, ये मसीमपुर में असम में, और दोस्तों हाफलोंग में, और जोरहाट में, और दोस्तों लेट कोर, ये आप सभी का यहाँ पर होगा, ठीक है। थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है नाम वगैरह में, उसका टेंशन मत लीजिएगा। तो ये पीएटी फिजिकल टेस्ट के बारे में आप सभी को बता दीजिएगा, आप हमारे पास ही आएंगे फिजिकल देने, समझ रहे हो। हम जहाँ पर हम ट्रेनिंग करेंगे, हम ही आप वहाँ पर ड्यूटी हमारी लगेगी उस टाइम पे, और आप वहीं पर फिजिकल देने आएंगे, ठीक है। तो कोई टेंशन नहीं, हमारी मुलाकात आपसे हो जाएगी, पहचान तो लोगे, कोई बात नहीं है। कट ऑफ दोस्तों, एक cut off date and age limit यहाँ पर आप देखेंगे अठारह से तेईस साल आपकी एज लिमिट हो चाहिए। एक अगस्त दो हज़ार तेईस से आपकी एज काउंट की जाएगी, यानी एक अगस्त दो हज़ार से लेकर एक अगस्त दो हज़ार पाँच तक का जो भी अभ्यर्थी है वो इसमें फॉर्म फिलअप कर सकता है, ठीक है। और एस सी एस टी के लिए कुछ अलग से दोस्तों इलेक्शन दिया गया है, वो क्या दिया गया है वो आगे देखेंगे। देखो यहाँ पर आप देखिए देख पा रहे हैं, यहाँ पर एस सी एस टी को पाँच साल का इलेक्शन है और ओबीसी को तीन साल का, यानी एस सी एस टी अठारह से अट्ठाईस साल तक फिलअप कर सकते हैं, ओबीसी अठारह से छब्बीस साल तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। और देखो फिजिकल इफेक्ट आपका जो टेस्ट होगा इसमें आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर माप, मापी जाएगी और चेस्ट आपका 80 से पिचासी होगा। वहीं मिनिमम हाइट जो रहेगी कैंडिडेट जो आपकी गोरखा वगैरह डोगरा वगैरह है, जो जो आपकी मराठी वगैरह है कैंडिडेट है, बिलोंग जो करते हैं स्टेट से, असम से, नागालैंड से, मणिपुर से, मिजोरम से, त्रिपुरा से, अरुणाचल प्रदेश से, मेघालय से, हिमाचल प्रदेश से, कश्मीर से, लेह लद्दाख से, तो यहाँ से जम्मू एंड कश्मीर से, तो इनकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहेगी। और यहाँ पर आप देखेंगे चेस्ट इनका रहेगा सेवेंटी एट से एट्टी थ्री, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे मिनिमम हाइट जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं शेड्यूल ट्राइब एसटी से, उनकी 162.5 सेंटीमीटर हाइट रहेगी, ठीक है। राइफल में रिकवर rifleman recovery vehicle mechanic only, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो दोस्तों आप सभी के जो व्हीकल एरिया से आते हैं जो हैं उनके तहत शेड्यूल्ड जो ट्राइब हैं जो आते हैं मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय से, उनके लिए 160 सेंटीमीटर रहेगी जो सिर्फ एसटी आते हैं, समझ रहे हो, एसटी वाले। और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो पीएसटी आपका होगा, यहाँ पर देखिए ये किसका है, यहाँ पर ये आपका देखेंगे ये आपका नेव आपका सूबेदार का है, जो नायब सूबेदार होते हैं उनके लिए है, जो नायब सूबेदार है उनके लिए फिजिकल अलग होता है थोड़ा सा, उनके लिए भी सेम दोस्तों वही हाइट रहेगी, थोड़ा सा उसमें कोई कमी नहीं की गई है, ठीक है, वही चीज़ सारी आपकी यहीं रहेगी। जो वार जो वारंट ऑफिसर है उसके लिए यहाँ पर हाइट जो है जो रखी गई है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखी गई है, ठीक है, और 155 सेंटीमीटर फीमेल के लिए रखी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेल फीमेल दोनों की वैकेंसी है मेरे भाई, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मेल के लिए सूबेदार नायब सूबेदार में मेल फीमेल दोनों की वैकेंसी है, और यहाँ पर जो वारंट ऑफिसर है इसमें मेल फीमेल दोनों वैकेंसी रहेगी, ठीक है। और आपका दोस्तों जो यहाँ पर physical standard test PST and नायब सूबेदार जो रिलीजियस टीचर होंगे उनके लिए, ठीक है, ये यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया है, पाँच किलोमीटर की रनिंग पहले बता दिया था, चौबीस मिनट में होगी लड़कों के लिए, और फीमेल के लिए सोलह सौ मीटर की रनिंग होगी साढ़े आठ मिनट में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख पा रहे हैं। और ये दोस्तों आप सभी का पूरा यहाँ पर चार्ट देख सकते हैं किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है, ठीक है। ये आप देखेंगे यहाँ पर टोटल आंध्र प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, सब जितने भी दोस्तों स्टेट है सभी के बारे में मैंने आपको पहले ही सारी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। और इसमें दोस्तों क्वालिफिकेशन अब मैं आपको बता देता हूँ, स्किल टेस्ट वगैरह क्या होता है। देखो अब आपको नीचे आ जाता हूँ भाई, सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। देखो मैं अब यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्वालिफिकेशन आप जानते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता रहा हूँ मैं आप सभी को। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरे भाई कि आप सभी को जो है बोथ एंड मेल कैंडिडेट, ठीक है, ट्रेड पर्सनल असिस्टेंट के लिए ये रहेगी जो क्वालिफिकेशन रहेगी। Warrant officer education qualification intermediate, देखो यहाँ लिखा है इंटरमीडिएट ऑफ और senior secondary school certificate ten plus two आपका होगा इसमें रिगार्डिंग बोर्ड से यूनिवर्सिटी से, स्किल टेस्ट आपका होगा, ठीक है, कंप्यूटर होगा, और दस मिनट आपका होगा इसमें जो वर्ड वर्ड पर मिनट होगा आपका, जो टाइपिंग है वो दस पर मिनट होगा, दस मिनट में अस्सी वर्ड आपको टाइप करने पड़ेंगे, यानी स्किल इसमें टाइपिंग टेस्ट भी आपको कराया जाएगा। भाई हर टेस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सब आप चेक कर सकते हैं। इसमें नायब सूबेदार के लिए अलग है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन भी है नायब सूबेदार के लिए, और यहाँ पर आप देखेंगे rifleman education qualification tenth class भी है, और ट्रेड जो लाइनमैन फील्ड में जो काम करेगा उसके लिए टेंथ क्लास पास है, और जो यहाँ पर ट्रेड रिकवरी व्हीकल मैकेनिकल होगा उसके लिए टेंथ क्लास पास है, and industrial training institute ITI उसके पास जरूरी होगा, आईटीआई भी इसमें मांगा गया है। वो अलग अलग ट्रेड टेस्ट के लिए अलग अलग इसमें आई मांगा गया। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जिसको और सारी चीज़ें जानना है वो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकता है, ठीक है, वो देख सकते हैं।
और यहाँ पर आप वैकेंसी देख सकते हो अपने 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 राज्य की। यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है, वहाँ से जाकर दोस्तों आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे चल जा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें दोस्तों ए टू जेड बता दी है। तो भाई कैसा लगा एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आपके भाई ने वो जो आपसे बोला था वो वादा पूरा किया है, अब आपको भी वादा पूरा करना है। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को हर दोस्तों में शेयर कर देना है। वैकेंसी थोड़ी कम है वन सिक्सटी वन, क्या पता आगे बढ़ जाए, कुछ नहीं पता है। तो आप ऐसा मत सोचना कि वैकेंसी कम है, वैकेंसी इंक्रीज भी हो सकती है कभी भी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने देखा होगा हर बार दोस्तों बीएसएफ में इंक्रीज हुई है, सी सी सीआरपीएफ में इंक्रीज हुई है, एसएससी जीडी में इंक्रीज हुई है, तो इसमें भी इंक्रीज हो सकती है। घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, टेंशन फ्री रहिएगा, ठीक है। चलिए, thank you all of all.